तो दोस्तों कैसे हो आप लोग यहां पे जो मैंने नीचे टाइटल दिया है वहां से आप समझी सकते हैं कि इस वीडियो केस बार में है और मैं क्या बथाने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं जीओ का 4G फीचर फोन एक बहुत ही बरिया इनोवेशन है जो करीब करीब दो हपते के अंदर रिलीज होने वाला है यह ख़वर आ रही है मुझे अब एक्चली मुझे पता नहीं है कि कभी रिलीज करने वाली है लेकिन इतना कहा जा रहा है कि फेबरी के सेकेंड या थर्ड वीड के अंदर यह फोन रिलीज हो जाएगी इस फोन के तीन वेरियंट्स होंगे एक 999 एक 1299 और एक 1500 यह तीन वेरियंट होंगे और तीन में अ अंतर होंगे तो मेरे पास एक exclusive photo आ गया है और चलिए दिखते हैं फोटो कैसा है आपने जो मॉडल देखा वो था 1200 इंडिया अंब बेर पर की बाला जो मॉडल उसमें आप देखी सकते हैं फोटो में उसके उपर जो माइंड जीयो एप्स है उनका एक shortcut button दिया गया है तो यह बहुत अच्छी बात है कि हम यहां पे भी जो माइंड जो के features है वो यूज कर सकती है लेकिन एक minor point मुझे लगता है यह जो माइंड जो के apps है वो तो 2017 तक ही free है उसके बाद तो यह paid app हो गए लेकिन तब अगर उसके बात अगर कोई click कर देगा माई जो आप पर तो सायद problem हो सकती है तो चलिए बढ़ते हैं कि इन phones में कुछ common जो specifications होंगे जो मुझे पता चलिए है यह एक I mean यह confidential news नहीं है यह perfect news नहीं है लेकिन मुझे पता लगा है जो मैं आपके सामने वो पेश कर रहा हूँ तो पहली बात जो है इसका display इसका display होगा 2.4 inches का QVJ ऐसा news रहे 2.4 inches एक मिनीट रुख जाहिए यह लखे यह है यह है नोकिया का 206 और करीब-करीब बिल्ट क्वालिटी या फिर आप कह सकते हैं जो design इसी की तलब होगा करीब-करीब यह भी 2.4 inches के साथ आता है और अब जियो ने जो है वह अपना 72.4 मिलियन सब्सक्राइबर्स कम्प्लीट कर चुका है 31st of December में अभी करीब-करीब 80 मिलियन सब्सक्राइब तो वह प्लान कर रहे है कि प्रसेसर क्या रखें तो उन्हें चाहिए एक लोग कोस्ट प्रसेसर जो सब्सक्राइब कर सके और सब्सक्राइब कर सके तो इसी बारे में वह अभी तक शोर नहीं हो पाया है वह मेडिया टेक और स्नैप्रेगम दोनों से ही बात कर रहे हैं कि लो कोस्ट यूनों हाई फ्रिक्वेंसी प्रसेसर क्या हो सकता है इस मीट्रेंज में तो देखते हैं क्या आता है इसका जो डिस्प्ले होगा वह होगा टीनन मतलब यह वाला यह देखिए पहले चाल लेते हैं कि यह टीनाइन होता गया है टीनाइन मतलब एक से नौ तक नौ स्वीज रहेंगे एक डिस्प्ले में जिसमें हर एक के अंदर तीन या चार करके अल्फबेट्स रखे होंगे अब देख्या है यहांपे जैसके अगर मैं एक एग्जैंबल ले लहूं तो आप अगर आर्थ को दिखेंगे आप यू वी यह तीन वर्द ही मतलब आरट को अगर एक बर प्रेस करेंगे तो ती आएगा message option में दो बार प्रेस करेंगे तो यू आएगा और तीन बार प्रेस करेंगे तो वी आएगा तो यह होता है तीन आइन डिस्प्ले और कि इसमें आप अगर फॉटो को धियान से देखेंगे मैं लास्ट टाइम एक और बार भी दिखा चुका हूं तो वहां पर एक डेडिकेट जो टॉट्च लाइट है उसका option था मतलब आपको एक फीचर फोन में कैमेरा मिलता है डिस्प्ले मिलता है टॉट्च लाइट भी मिलत कि यह जो खवर आ रही है कि यह जो फोन है इसमें एक hotspot connection हो सकता है मतलब wifi तो होगा ही obviously लेकिन जो basically smartphones में होता है hotspot connection हो सकता है जिससे आप उस फोन को एक router की तरफ ही इस्तिमाल कर सकते हैं मतलब आपने जो पैक उस फोन में डाल दिया उसके बाद अगर आतना कोई बड़ा 3G phone है तो आप उसमें भी internet access कर सकते हैं उस छोटे phone का hotspot उनको के लेकिन यह अभी perfect news नहीं है मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा लेकिन फिर में मैं में बहुत सारे you know जो vlogs है वो ऐसे कुछ बहुत सारे पढ़े हैं तो वहां पे बहुत जगा में यह mention है कि ऐसा hotspot connection मिल सकता ह है तो कुछ छोटे या बड़े आप जो भी कहने information about the Geo features phones and आज 23rd of January है और हमाने एक महाननेता की जन्द दिन और एक पाथ चो है आज redmi note 4 release कर रहा है MI store और जो flip card है वहां पर आज 12 वज़े से शुरूर है sale और एक बाद मुझे redmi note 4 में अचा नहीं लगा जो bad black वाला color है वह क्यों नहीं जो 4gb वाला वीडिया जो भी हो अगर आप देना चाहिए तो ले सकते हैं 12 वज़े या चतना तो अभी के लिए इतना ही देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और अगर आपको ये वीडियो पसंदा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर